कांड की जांच कर रहे आर्थिक अपराधी इकाई की कार्रवाई जारी है। यानी कि आपको बता दें कि EOU अब इस मामले को लेकर के जांच कर रही है। EOU ने परीक्षा में शामिल 9 परीक्षार्थियों को उनके साथ अभिभावकों के साथ पूछताछ के लिए बुलाया है। तभी से अगले, आपको बता दें कि अब अगले सप्ताह यानी कि 18 और 19 जून को पूछताछ की जाएगी। दरअसल ऐसे 9 अभ्यर्थी हैं जिनके रोल कोड और रोल नंबर सॉल्वर गैंग के साथ मिले थे। और आपको बता दें कि नीट पेपर लीक में यह बड़ा खुलासा भी हुआ। पूछताछ के दौरान राज्य सरकार के 56 साल के एक जूनियर इंजीनियर सिकंदर यादव ने अपनी भूमिका कबूल कर ली है। और खास बात यह है कि इसमें 40 लाख रुपए में सौदा हुआ था, जिसमें से सिकंदर यादव को हर कैंडिडेट से 8 लाख रुपए मिलने थे। आर्थिक अपराध इकाई से और अधिक जानकारी दे रहे हैं News18 संवाददाता संजय कुमार।
नीट पेपर लीक कांड की जांच कर रही आर्थिक अपराध इकाई की टीम ने इस परीक्षा में शामिल 9 परीक्षार्थियों को अगले सप्ताह 18 और 19 जून को इसी आर्थिक अपराध इकाई के कार्यालय में पूछताछ के लिए बुलाया है। दरअसल सॉल्वर गैंग के पास इन सभी परीक्षार्थियों के रोल नंबर मिले थे और अब इन सभी परीक्षार्थियों से पूछताछ होगी। ये जो आर्थिक अपराध इकाई का कार्यालय आप देख रहे हैं, यहीं पर सभी अभ्यर्थी आएंगे अपने अभिभावकों के साथ, यानी गार्जियन के साथ उन्हें आना है, जहां पर आर्थिक अपराध इकाई की टीम उनसे पूछताछ करेगी। इस पूरे मामले में अब एक नया मोड़ भी आ गया है। दरअसल बिहार सरकार के इंजीनियर और दानापुर नगर परिषद में पदस्थापित सिकंदर प्रसाद यादव, जो जूनियर इंजीनियर है, उसने इस बात को आर्थिक अपराध इकाई के सामने स्वीकार किया है कि नीट पेपर लीक कांड में उसकी भूमिका रही है और जो दो अन्य सॉल्वर गैंग के मेंबर गिरफ्तार किए गए हैं उसके साथ इन तीनों ने मिलकर नीट परीक्षा में सफलता दिलाने के लिए प्रति परीक्षार्थी यानी हर परीक्षार्थी से चालीस चालीस रुपए, चालीस चालीस लाख रुपए उगाही करने की योजना बनाई थी, जिसमें 8 लाख रुपए सिकंदर यादव को मिलना था। अब इस पूरे मामले में एक जो जांच है वो आगे बढ़ने लगी है कुछ दिनों के अंतराल के बाद। सबसे बड़ी बात यह है कि अभी तक nta की तरफ से आर्थिक अपराध इकाई को किसी तरह का कागजात उपलब्ध नहीं कराया गया है। दरअसल पटना पुलिस इस पूरे मामले में प्रारंभिक दौर में जांच कर रही थी और एजी कॉलोनी में, पटना के शास्त्रीनगर थाना क्षेत्र के एजी कॉलोनी में एक मकान से पुलिस ने जब्त जो जला हुआ प्रश्न पत्र है उसको रिकवर किया था और इसको लेकर आर्थिक अपराध इकाई ने जब इस मामले की जांच शुरू की तो उसने nta से प्रश्न, नीट का जो प्रश्न पत्र है वो मांगा। 3 बार नीट को नोटिस दी गई, 3 बार उनको तलब किया गया, लेकिन अब तक nta की तरफ से इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट को कोई कागजात उपलब्ध नहीं कराया गया है। तो ऐसे में जांच में देरी हो रही है, बाधा आ रही है। देखना होगा आने वाले दिनों में कैसे nta इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट को सहयोग करता है और उसके सहयोग करने के बाद ही इस मामले में और आर्थिक अपराध इकाई जांच फर्दर जो है उसकी प्रक्रिया आगे बढ़ाएगी। फिलहाल अब इन सभी जो 9 अभ्यर्थी हैं, जो परीक्षार्थी हैं, उनसे पूछताछ के बाद क्या बात निकलकर सामने आती है, यह देखना दिलचस्प होगा।
कैमरा पर्सन अमित के साथ संजय कुमार, News18 पटना।